Hello everyone, Donny Kitchen में आपका आस्वागत है आज अच्छा की कुछ लाइट सा खाया जाए इसके लिए मैं बहुत ही healthy breakfast बनाने जा रही हूँ जो की बहुत ही healthy और बहुत ही light है और बहुत ही जल्दी बनने वाला है मैं आज दही bread बनाने जा रही हूँ इसे बनाने से पहले मैं आपसे request करना चाहूँगी प्लीज मेरी वीडियो को like करें, subscribe करें and share करें तो चलिए देखते हैं कैसे बनता है दही bread दही bread बनाने के लिए मैंने लिए हैं ये चार bread ये मैंने white bread लिया है आप चाहें तो आप brown bread भी यूज़ कर सकते हैं ये मैंने लिया चाट masala 1 चममच, थोड़ा सा मैंने लाल मिर्च पावडर लिया है, मैंने बहुत जादा मिर्च नहीं लिए क्योटे क्योंकि मैं बत्चों के लिये special लिये ब्रेक्फास्ट बना रही हूं यह मैंने फ्रेश मलाई लिया है, आप अमूल फ्रेश क्रीम भी यूज कर सकते हैं, यह मैंने दही लिया है, दो चम्मच, यह मैंने लिया है बटर, बटर को मैंने बारीक बारीक स्लाइसे में काट लिया है, और यह मैंने थोड़े से कॉंस लिया है, कॉंस बच्चों को बहु खटा दहीं जो है वो अच्छा नहीं लगता इसके अंदर हम डाल देंगे प्यास, ट्रमाटर, खीरा, कॉंस, नमक, लाल मिर्च पाउडर, चाट मसाला, इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, आप देख रहे हैं, बहुत ही healthy breakfast है, अगर आपके समझ में कई बार नहीं आता सु कर सकते हैं, हम सबसे पहले ब्रेट के ओपर टमेटो केचप लगाएंगे, यह हमने दो ब्रेट पे टमेटो केचप लगा ली है और दो ब्रेट पे हमने बटर लगा लिया है, तो अब हमने क्या करना है, बटर वाले ब्रेट पे हमने अपना जो मिक्स्चर है वो फैला देना इस तरह से, आप हम इसके उपर इस ब्रेड को अलका सा पुछ करते हुए लगा रेगे इसको हम सेंटर से कट कर लेएं, ये हमारा ब्रेड तयार है, इसे हमने इस सी तरह से कट कर दिया है, आप इसे बच्चों के टिफर में डाल सकते हैं और breakfast में इसे ले सकते हैं, बहुत ही healthy dish है, इसमें oil नहीं है और vegetables है, और दही है, मलाई है, बच्चों के लिए सब चीजें बहुत ही अच्छी हैं, उमीद है आप सब को बहुत ही पसंद आएगी, क्योंकि बहुत क्विक बनने वाला ये breakfast है, इसे हम सॉस के साथ सब कर सकते हैं सॉस के साथ हम बच्चों के टीफर में डाल सकते हैं, आप इसे ट्राइ जरूर करें, जरूर बनाएं और बच्चों को जरूर खिलाएं, उमीद है आपको बहुत पसंद आएगी, अगर आपको मेरी रेसेपी पसंद आएगी तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक करें और मे